जहन नमस्कर सभी साथियों को और जहन सर को भी जहन बैकर आज हम लोग आये थे बीली डिफेंस एकड़ी राजस्तान सीकर में हैं और अभी हम लोग काफी सारे जितने भी हैं कोचे जो आप लोगों ने अंदोलन में देखे थें सभी कहीं न कहीं आलग जाके स्टेटों में और जिश्टीकों में जाके बच्चों से संपड़ कर रहें और उन चीजों को जानने की कुसिज कर रहा हैं जैसे अंदोलन में हम लोगों ने अपने वीडियो देखा हुगा सभी लोगों कि राजणासर ने एक महीने में नोटिफिकैसन जारी होगा तो जितने भी कोचेज सब के पास संपर्ख करने के लिए एक दूसरे से सारी चीज़ें जुड़ी हुई है और आज हम आये थे बीरु सर के पास जहीं सर अभी हम जानेगे बीरु सर से कि यहां पर क्या महल है राजस्तान में और बीरु सर ने जैसे कि आप लोग देखा होगा और बात भी होती रहते कि जन संपर्ख में हैं बच्चों से मिलते रहते हैं और सारी चीज़ें एक्टिव है इन चीजों के लेकर और यहां पर जितने भी डिफेंस एकेडमी के बंदे हैं जैसे वीरु सर हो गया है और कई लोग है जो ग्राउंड में काम कर रहे हैं और बच्चों के हित के लिए क जो अपने जूम पे मिटिंग हो रही थी तब भी मैंने का आदा कि 10-20 संचालक जितने भी होते हैं जैसे वहां पे 47 संचालक थे अगर एक एक संचालक 20-20 बच्चों को लेके भी आता है तो आप 47470 प्लस 470 होते हैं तो एक अच्छी कासी वहां पे अपन तरीके से बेटके कर सकते हैं लेकिन कुछ गल्तियों की वज़े से जो है अंदोलन ऐसा पर नहीं कह सकते क्योंकि मुखरजी नगर में लगातार चल रहा है अब बात रही दो बार आगी तो जन संप्रक ऐसा है कि शिकर मेरे लिए यहां पर कर रहा हूं तो वह दाइत मेरे पास है जुन जुन अपने हनुमान जीवेनिवाल सांसथ सहाब है उन्होंने मगदेश्का की है इसमें उनको बात बताई तो वहाँ पर बैठक मीटिंग हुई है नरेंदर जी खीचड है सांसथ साहब जुन जुनु से वह भी संप्रक में है तो उन्होंने का आपको एक महीने का समय दिया गया तो आप एक महीने तक इंतजार को जैसे 6 तारी कौन से मिटिंग हुई थी जो टीम गई थी तो 6 माई के बाद में ही आगे का प्रोसेस होगा फिर से अगर नॉटिफिकेशन नहीं आता है तो फिर से दिल्ली का गेरा होगा और फिर से महां पे चलेंगे आप यह कानपूर में जैसे आपके चलेंगे कानपूर में तो ठीक हम लोग भी बहुत सारे बच्चे जो अधर वाज एक त्यारी करते हैं और जो बहुत सारे जैसे अपने कुछ सांसदों के नाम लिए वैसे हम लोग भी उनसे बात करके हम लोग सोचते हैं कि आप ज्यादा से ज्यादा इस होः मनरा सबी कोाइगे साने साली बेदन हैं कि आप रूड़की ज्यादा से दिश्वन से त्यूंड़कारव करेंगे वह दिशाख काम करने में तुड़ा अच्चा लगेगा तो आज हमें बहुत ही उच्छा लगा क्योंकि हम बीरू सर के आए हुए हैं और सारी चीज़े में देखी हैं कर बहुत ही ऐच्छा आए और पुरा चाहिं था öघ और इसर देखाए में आप लोग बैठे है Cancer को यहां कि आइक PayPal की आपका लिएप बस मेहमान आया बैठाल दिया बिजवा दिया दूसरे से नहीं ऐसा कुछ नहीं है सरम को खुद लेने गए कम से कम यहां से दो किलोमिटर दूर लेने गए और यहां पर हमारे साथ भी अभी भी रहें और रात तक हम लोग बाते करते रहें बस इसी बच्चों के बभीस के बा सब्सक्राइब रहेंगे आपके ही तुर्याइब काम करते हैं अगर आप इसी महीने में और अगले महीने में बच्चों की जो वहरतीय हैं वह ररीच करिवाएं मैंगे अगर यहां जब सकता है नहीं होता है तो आगे काम और यह चीज बहुत अच्छी लगी कि जड़ी सरकानपूर से इसी चीज के लिए इस मुत्यपे की बातचीत करेंगे कि अंदोलन में क्या करना चाहिए कि दोबारा इसी गलतिया ना हो कई नौटिफिकेशन नहीं आता है तो बैठ के शांतिपुरुक तरीके से किस परकार बै सब्सक्राइन से चाहिए कुछ लोगों की अभी कमेंट करेंगे कि यह दोनों दो दिल्ली में कहीं बैठे होंगे शूट कर लिया होगा वहार चलके और यहां पर रूम में बैठ के बना लिए ओगा पूरा कैंपस से सरका और इधर दिखा दो यह पूरा इधर घुमा दो पूरा कैंपस पूरा बना हुआ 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 आज कल जादा तर यह कहते हैं यह तो फेट दिली में रूम पे फेट के बना दिया लगी ओल जैहिंद जैभार